देखिए, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे togotheextramile। अब यहाँ पर देखिए आप, मैंने इसको दा नहीं बोला, दी बोला, तो आपको ध्यान रखना है कि इसके तुरंत बाद जो वर्ड आता है अगर वो वॉवेल से शुरू हो, जैसे ए ई आई ओ यू के साउंड से अगर शुरू हो तो आप इसे दी बोलिएगा। अब इसका मीनिंग देखते हैं कि आखिर इसका मीनिंग क्या होता है। तो इसका मीनिंग हो सकता है to put in extra effort, मतलब अतिरिक्त मेहनत करना, या फिर आप ऐसा भी बोल सकते हैं to do more than what is required and expected, मतलब जितना आपसे डिमांड की गई है उसके अतिरिक्त अगर आप मेहनत करते हो तो बोला जा सकता है togotheextramile। एग्जाम्पल से समझते हैं इसको, बेहतर तरीके से समझेंगे। जैसे वर्कर्स हु, अब यहाँ पे आप ध्यान रखिए ये जो वर्कर्स है ना, इसी के लिए यहाँ पे हु अपने रिलेटिव प्रोनाउन के लिए यूज़ किया, मतलब ये हु किसके लिए काम करेगा, वर्कर्स के लिए। तो workers who gotheextramile, मतलब वो काम करने वाले लोग जो अतिरिक्त मेहनत करते हैं, are more likely to receive a promotion, तो उनकी ज़्यादा संभावना होती है प्रमोशन मिलने की। किसी भी कंपनी कहीं भी काम कर रहे हैं तो इनकी ज़्यादा संभावना होती है प्रमोशन मिलने की, या फिर एंड और रेज। रेज क्या है यहाँ पे, सैलरी बढ़ने को बोला गया है, या फिर उनकी पगार बढ़ा दी जाती है। कंपेयर टू किनके तुलना में, दोज हु डोंट, मतलब उन लोगों की तुलना में जो एक्स्ट्रा मेहनत नहीं करते, मतलब जितना ड्यूटी होता है उतना ही काम कर लेते हैं, उसके अतिरिक्त नहीं करते हैं, तो उन लोगों की पगार, उनका प्रमोशन नहीं बढ़ता। किन लोगों का प्रमोशन होता है, किन लोगों की पगार बढ़ती है, जो एक्स्ट्रा माइल यानी gotheextramile, जो अतिरिक्त मेहनत करते हैं उन लोगों की बढ़ती है, ना कि जो लोग नहीं करते हैं। होप दैट कि इस छोटे से वीडियो से आपको togotheextramile का Hindi मीनिंग समझ में आया होगा। Thank you.